एवरीबॉडी, स्वागत है आप सभी लोगों का Chakravyuh Breaker चैनल में। हम लोग M T S, S S C M T S के लिए Formal Letter की तैयारी अभी कर रहे हैं। डिस्क्रिप्टिव के अंतर्गत Formal Letter, इनफॉर्मल Letter और ESSAY पूछा जाता है, जिसमें कोई एक विकल्प चयन करके हमें आंसर करना पड़ता है। आज Formal Letter के पार्ट टू में हम, अ, दूसरा क्वेश्चन करेंगे। पहला प्रश्न हम लोग हम लोगों ने देख लिया है। दूसरा प्रश्न देखते हैं Formal Letter का क्या है। क्वेश्चन है, अपने मोहल्ले में बढ़ती हुई चोरी की घटना पर चिंता व्यक्त करते हुए रात्रि गश्त लगाने के लिए थाना प्रभारी को एक पत्र लिखें। तो थाना प्रभारी के पास एक पत्र लिखना है। तो इस वीडियो में हम लोग कोमा, पूर्ण विराम कहाँ पे किस चिन्ह का प्रयोग होगा उस पर विशेष फोकस करेंगे, क्योंकि वहाँ पे मार्क्स करते हैं और चूँकि भाषा का सब्जेक्ट है तो वहाँ पे विशेष फोकस करना पड़ेगा, जिससे हमें अधिक से अधिक मार्क्स आ सके। पिछले वीडियो में मैंने बताया था Formal Letter का फॉर्मेट क्या होता है। फॉर्मेट में सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस लिखा जाता है। तो सेंडर्स एड्रेस देख लीजिए, यहाँ पे यहाँ से लेके यहाँ तक लिखा हुआ है। मकान संख्या थ्री बाय ए, वहाँ पे कोमा, क्योंकि पता यहाँ पे पूरा नहीं हुआ है। मोहल्ला अ ब स, और यहाँ पे पूर्ण विराम है, यहाँ पे पता पूरा हो गया, क्योंकि हम थाना प्रभारी के पास लिख रहे हैं तो अपने थाना में लिखेंगे जो कि लोकल होगा, तो उसमें डिस्ट्रिक्ट या फिर जिला लिखने की ज़रूरत नहीं होगी। यहाँ पे यहाँ पे कंप्लीट हो गया एड्रेस। उसके बाद दिनांक लिखा जाता है, दिनांक अट्ठाईस एक दो हज़ार अट्ठारह, या फिर जो भी जिस दिन भी एम टी एस का एग्ज़ाम होगा वो तारीख हम लोग दे सकते हैं। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि दिनांक के बाद जिन्हें भी हमें पत्र लिखना है, Formal Letter लिखना है, उनका पोस्ट और उनका पता शॉर्ट में लिखना पड़ता है। तो वहाँ पे देखिए सेवा में शुरू करेंगे, यहाँ पे कोमा देंगे, सेवा में के बाद थाना प्रभारी महोदय, फिर से यहाँ पे कोमा देंगे क्योंकि अभी पूरा नहीं हुआ है, पता जहाँ पे पूरा हो जाएगा वहाँ पे पूर्ण विराम का चिन्ह होगा। थाना क ख ग, यानी कि मान लीजिए मुखर्जी थाना है, तो यहाँ पे मुखर्जी थाना जो भी अगर क्वेश्चन में मेंशन रहता है तो थाना का नाम लिखेंगे, नहीं तो क ख ग लिख के यहाँ पे पूर्ण विराम दे देंगे। अगला है विषय। विषय के बाद हम लोग डैश साइन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये जो डबल डॉट है इसको कॉलन कहते हैं, इस कॉलन का यूज हम लोग करेंगे विषय के जस्ट बाद। यहाँ पे डैश का यूज गलत हो जाएगा। विषय है मोहल्ले में बढ़ती हुई चोरी के संबंध में मोहल्ले में चोरी बढ़ गई है, जिसके लिए हमें रात्रि गश्ती के लिए थाना प्रभारी महोदय के पास एक पत्र लिखना है, तो वही विषय लिखा है लिखा है। उसके बाद विषय यहाँ पे खत्म हो गया, पूर्ण विराम हम लोग दे देंगे। फिर महाशय कोमा, कोमा के बाद यहाँ पे हम लेटर का बॉडी स्टार्ट करेंगे। लेटर का बॉडी, सविनय निवेदन है कि मैं आपके थाने के आवासा मोहल्ले का निवासी हूँ। यहाँ पे ध्यान रखेंगे आवासा हम लोग एड्रेस में भी लिखे थे, वही आवासा का इस्तेमाल यहाँ पे भी किया गया है। पूर्ण विराम। हमारा मोहल्ला और यहाँ देर रात तक चहल पहल रहती है। पहले हमारा मोहल्ला शांत था, यहाँ पे कोमा, किंतु इन दिनों किसी न किसी घर में हर दो चार दिनों पर चोरी हो जाती है। जहाँ तक मेरा अनुमान है इस मोहल्ले में चोरों का कोई गैंग सक्रिय है। यहाँ पे कोमा देंगे, चोरों के गैंग के बारे में हम लोग बता रहे हैं लेटर के बॉडी में, जो पहले खिड़कियों से नशीली दवाई छिड़क कर घर वालों को बेहोश कर देता है, फिर उनके घर का सारा सामान बटोर कर ले जाता है। पूर्ण विराम देंगे, चूँकि 150 शब्दों में ही हमें इसे कंप्लीट करना है तो ज़्यादा लंबा नहीं करना है। उसके बाद अतः श्रीमान से अनुरोध है। अतः जो है यहाँ पे पैराग्राफ चेंज करके लिखा जाता है तो लाइन छोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिनका हैंडराइटिंग ख़राब होता है उन्हें स्पष्टता दिखाने के लिए लाइन उन्हें छोड़ना पड़ता है, लेकिन लेटर में फॉर्मल या इनफॉर्मल में एक लाइन गैप देने का कोई प्रावधान नहीं है। तो आगे देखिए लिखा हुआ है, अतः श्रीमान से अनुरोध है कि चोरों के इस गैंग का पता लगाते हुए रात्रि गश्त बढ़ाने की कृपा करें ताकि हम मोहल्ले वासियों को इस समस्या से छुटकारा मिल सके। उसके बाद यहाँ पे पूर्ण विराम आएगा। मोहल्ले वासियों, देखिए मोहल्ले वासियों युगलबंदी है, इसमें मोहल्ले इस बीच में हाइफन आएगा तो बीच में हाइफन दिया गया है। उसके बाद बिना लाइन छोड़े हुए स धन्यवाद एक्सक्लेमेशन का यहाँ पे साइन दिया हुआ है। भवदिया च छ ज, भवदिया का मतलब हो जाता है आपका विश्वासी। अगर आपका विश्वासी आप लिखते हैं उसके बाद च छ ज लिख सकते हैं, लेकिन भवदिया लिख देते हैं तो कहीं कहीं पे कोई बच्चे गलती कर देते हैं, भवदिया की जगह पे आपका भवदिया लिख देते हैं तो उसमें वो पूरा मीनिंग ही उल्टा हो जाता है, इसमें मार्क्स कटने का संभावना बहुत होता है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। अगला वीडियो हम लोग इनफॉर्मल लेटर पे और एसे के कुछ ज्वलंत टॉपिक को करेंगे जो वी वी आई है एम टी एस के लिहाज से। अगर कोई डाउट्स है तो आप डाउट कमेंट बॉक्स में करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.